नमस्कार, दृष्टि आईएएस के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत पिछले रिकैप से करते हैं। पहला सवाल है, विश्व ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर है चार जनवरी। दूसरा सवाल 2019 के दौरान काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में तीन राइनो के अवैध शिकार का आंकड़ा सामने आया है। Greater one horned rhino IUCN की रेड लिस्ट में किस सूची में शामिल है? उत्तर है वल्नरेबल। तीसरा सवाल, हाल ही में लॉन्च किए गए स्टडी इन गुजरात कैंपेन का मकसद गुजरात को किस स्तर का एजुकेशन हब बनाना है? उत्तर है राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। प्रसिद्ध पटोला साड़ी का संबंध किस राज्य से है? उत्तर है गुजरात। हाल ही में किस राज्य सरकार ने 2020 को कृत्रिम बुद्धिमत्ता वर्ष घोषित किया है? उत्तर है Telangana. Dance for dance festival का आयोजन कहाँ किया गया? उत्तर है चेन्नई। उमारो सिसोको इम्बालो ने हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति पद का चुनाव जीता है? उत्तर है गिनी बिसाऊ। हाल ही में आयरलैंड स्थित क्वींस यूनिवर्सिटी बेलफास्ट का चांसलर किसे नियुक्त किया गया है? उत्तर है हिलेरी क्लिंटन। सुनीता लाकड़ा ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय खेलों से संन्यास ले लिया है। इनका संबंध किस खेल से है? उत्तर है हॉकी। हाल ही में जारी international table tennis federation ranking में पुरुषों की अंडर 21 एकल कैटेगरी में वर्ल्ड नंबर वन खिलाड़ी कौन बना? उत्तर है मानव ठक्कर। तो चलिए पिछला अभ्यास प्रश्न देखते हैं। आपसे पूछा गया था कि हाल ही में किसे लोकमान्य तिलक पत्रकारिता पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ऑप्शन है संजय गुप्ता, सिद्धार्थ वरदराजन, सुरेश नामवत या फिर एन रवि। जागरण के प्रधान संपादक संजय गुप्ता को पत्रकारिता के क्षेत्र में योगदान के लिए लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। उन्हें यह पुरस्कार केसरी अखबार के एक स्थापना दिवस के मौके पर दिया गया, जिसकी शुरुआत लोकमान्य तिलक द्वारा की गई थी। यह पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में किसी व्यक्ति द्वारा किए गए बड़े भलाई के काम को पहचानने के लिए दिया जाता है। इस पुरस्कार का उद्देश्य लोकमान्य तिलक द्वारा शुरू की गई साहसी और आदर्शवादी पत्रकारिता को बढ़ावा देना है। इस पुरस्कार की स्थापना केसरी मराठा ट्रस्ट द्वारा की गई है, जिसमें एक लाख रुपए और स्मृति चिन्ह प्रदान किए जाते हैं। बता दें कि इससे पहले यह पुरस्कार वीर सांघवी, एन राम, एच के दुआ, विनोद मेहता और सिद्धार्थ वरदराजन जैसे जाने माने पत्रकारों और संपादकों को प्रदान किया गया है।
तो इस अभ्यास प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, संजय गुप्ता। आप में से कई लोगों ने इसका सही जवाब दिया है। तो चलिए आज के सेशन का पहला सवाल देखते हैं। भारत का कौन सा राज्य 6 जनवरी को पत्रकारिता दिवस के रूप में मनाता है? ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, हरियाणा, महाराष्ट्र या फिर केरल। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने पत्रकार दिवस के लिए अपनी शुभकामनाएँ दी हैं। दरअसल महाराष्ट्र राज्य में हर साल पत्रकारिता दिवस 6 जनवरी को दिवंगत पत्रकार बाल शास्त्री जाम्भेकर की स्मृति में मनाया जाता है। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने अपने संदेश में कहा कि मीडिया सामाजिक आर्थिक विकास में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और इसकी पहल से सरकार को कई सार्वजनिक मुद्दों के बारे में जानने में मदद मिलती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, महाराष्ट्र। दूसरा प्रश्न देखते हैं, किस मंत्रालय द्वारा कुछ मीडिया हाउसेस को अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मीडिया सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शन है गृह मंत्रालय, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, विदेशी मामलों के मंत्रालय या फिर मानव संसाधन विकास मंत्रालय। सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर नई दिल्ली में 30 मीडिया हाउसों को पहले अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मीडिया सम्मान से सम्मानित करेंगे। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने पिछले साल जून में योग के संदेश को फैलाने में मीडिया के योगदान को चिन्हित करने के लिए पुरस्कार की स्थापना की थी। इन पुरस्कारों के तहत 11 पुरस्कार समाचार पत्रों में योग के सर्वश्रेष्ठ मीडिया कवरेज की श्रेणी के तहत प्रदान किए जाएंगे। 8 पुरस्कार टेलीविजन में योग के सर्वश्रेष्ठ मीडिया कवरेज श्रेणी के तहत, जबकि 11 पुरस्कार रेडियो में योग का सर्वश्रेष्ठ मीडिया कवरेज श्रेणी के तहत दिया जाएगा। इस पुरस्कार के तहत एक विशेष पदक, पट्टिका, ट्रॉफी और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाएगा। बता दें कि वर्ष 2015 से हर साल 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जा रहा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय। तीसरा प्रश्न, अपनी तरह का पहला कछुआ पुनर्वास केंद्र यानी टर्टल रिहैब सेंटर बिहार के किस वन प्रभाग में खोला जाएगा? ऑप्शन है चंपारण, गोपालगंज, भागलपुर या फिर पटना। जनवरी 2020 में बिहार के भागलपुर वन प्रभाग में मीठे पानी के कछुओं के लिए पुनर्वास केंद्र का उद्घाटन किया जाएगा। आधा हेक्टेयर में फैला हुआ पुनर्वसन केंद्र एक बार में 500 कछुओं को आश्रय देने में सक्षम होगा। यह कछुओं के पुनर्वास के लिए अपनी तरह का पहला केंद्र होगा, जहां तस्करी से बचाए गए कछुओं को रखा जाएगा। यह केंद्र इन कछुओं के इलाज में बड़ी भूमिका निभाएगा। बता दें कि नदी पारितंत्र में कछुओं का विशेष महत्व होता है, लेकिन हाल के समय में अवैध तस्करी इनकी आबादी के लिए बड़ा संकट बन गई है। ट्रैफिक इंडिया के अनुसार भारत में हर साल लगभग ग्यारह हजार कछुओं की तस्करी की जा रही है।
तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, भागलपुर। चौथा प्रश्न, इसरो का एस्ट्रोनॉट ट्रेनिंग हब कहाँ स्थापित किया जाएगा? ऑप्शन है बंगलुरु, हैदराबाद, जयपुर या फिर चल्लाकेरे। चल्लाकेरे में इसरो का एस्ट्रोनॉट ट्रेनिंग हब स्थापित किया जाएगा। कर्नाटक के चित्रदुर्ग जिले में बेंगलुरु पुणे राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या चार पर स्थित श्रूबी एरिड ऑयल सीड टाउन चल्लाकेरे में तीन साल के भीतर स्थापित किया जाएगा। स्पेस फ्लाइट सेंटर को कर्नाटक के चित्रदुर्गा में स्थापित किया जाएगा। इसरो ने शीर्ष बुनियादी ढांचा बनाने के लिए 2700 करोड़ रुपए के मास्टर प्लान का प्रस्ताव रखा है, जो अपने ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर यानी एचएसएफसी को संचालित करेगा। साथ ही ह्यूमन स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम यानी एचएसपी को चल्लाकेरे में स्थानांतरित किया जाएगा। आपको बता दें कि मौजूदा वक्त में एचएसपी का काम तिरुवनंतपुरम में विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर और बेंगलुरु में you are Rao satellite centre जैसे विभिन्न केंद्रों में विभाजित है। बात करें चल्लाकेरे की तो यह बंगलुरु से लगभग 400 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इसे साइंस सिटी कहा जाता है और यह इसरो डीआरडीओ के उन्नत वैमानिकी परीक्षण रेंज, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र और भारतीय विज्ञान संस्थान की सुविधाएं उपलब्ध कराता है। इसके अलावा चल्लाकेरे को ऑयल सिटी के रूप में भी जाना जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी चल्लाकेरे। पांचवा प्रश्न, प्रोजेक्ट नेत्र के तहत इसरो ने ऑप्टिकल टेलीस्कोप सुविधाएं स्थापित करने के लिए किसके साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? ऑप्शन देखते हैं, Indian Institute of Astrophysics DRDO, Indian Institute of Science Bengaluru या फिर आईआईटी बॉम्बे। इसरो ने ऑप्टिकल टेलीस्कोप सुविधाएं स्थापित करने के लिए इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स यानी आईआईए के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। इस एमओयू पर हस्ताक्षर अंतरिक्ष परिस्थिति जागरूकता यानी एसएसए के क्षेत्र में सहयोग के लिए किया गया है। अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में भारतीय शैक्षणिक संस्थानों के प्रयासों का उपयोग करने के लिए इसरो की पहल के हिस्से के रूप में यह हस्ताक्षर प्रोजेक्ट नेत्र के तहत किया गया है। यह एमओयू दरअसल स्पेस ऑब्जेक्ट ट्रैकिंग, अंतरिक्ष मौसम से संबंधित अध्ययन, क्षुद्र ग्रह और अन्य निकट पृथ्वी वस्तुओं के लिए एनईटीआरए यानी नेत्र प्रोजेक्ट के तहत ऑप्टिकल टेलीस्कोप सुविधाएं स्थापित करने में मदद करेगा। इसरो और आईआईए के बीच यह सहयोग एस्ट्रोफिजिक्स और खगोल विज्ञान के विभिन्न क्षेत्रों में प्रगति करने में भी मददगार साबित होगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब है option A, Indian Institute of Astrophysics. छठवां प्रश्न, हाल ही में किस राज्य के सड़क परिवहन निगम ने एक समर्पित महिला हेल्पलाइन दामिनी शुरू की है? ऑप्शन है राजस्थान, हरियाणा, बिहार या फिर उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम यानी UPSRTC ने एक समर्पित महिला हेल्पलाइन दामिनी की शुरुआत की है। यह महिलाओं की सुरक्षा के लिए एक कॉलिंग और व्हाट्सएप सेवा है। इस हेल्पलाइन के लिए एक unique number eight double one four two double seven triple seven को सब्सक्राइब किया गया है, जो निर्भया योजना का विस्तार है और जिसका उद्देश्य महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करना है। यूपीएसआरटीसी द्वारा 15 जनवरी तक बसों के अंदर और बस स्टेशनों पर इसे प्रिंट कराया जाएगा। यह सेवा सुबह 9 बजे से शाम 6 बजे तक कार्यात्मक होगी और इसे यूपीएसआरटीसी मुख्यालय और क्षेत्रीय कार्यालयों में विशेष रूप से महिला अधिकारियों द्वारा नियंत्रित किया जाएगा। इसके अतिरिक्त महिला यात्री शाम छः बजे के बाद सामान्य helpline number one eight double zero one eight zero two eight double seven पर अपनी शिकायतें दर्ज करा सकती हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश। सातवां सवाल, भितरकणिका राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है असम, केरल, ओडिशा या फिर राजस्थान। एक गणना के मुताबिक भितरकणिका में पिछले साल के मुकाबले पंद्रह खारे पानी के मगरमच्छों में वृद्धि पाई गई है। ओडिशा के भितरकणिका नेशनल पार्क, ओडिशा के भितरकणिका नेशनल पार्क और केंद्रपाड़ा जिले और इसके आसपास के इलाकों में बीते तीन जनवरी को इस साल की वार्षिक सरीसृप गणना जारी की गई। इस गणना के मुताबिक खारे पानी अथवा एस्चुरिन क्रोकोडाइल यानी क्रोकोडाइलस पोरस की आबादी में बढ़ोतरी देखी गई। गणना में पाया गया कि पार्क में अब एक हज़ार सात सौ सत्तावन मगरमच्छ हैं, जबकि पिछले साल इनकी आबादी एक हज़ार सात सौ बयालीस पाई गई थी। अब अगर भितरकणिका नेशनल पार्क की बात करें तो ओडिशा के केंद्रपाड़ा जिले के उत्तर पूर्वी कोने में ब्राह्मणी बैतरणी नदियों के मुहाना क्षेत्र में स्थित भितरकणिका भारत की दूसरी सबसे बड़ी मैंग्रोव इको प्रणाली है। भितरकणिका में भितरकणिका वन्यजीव अभयारण्य, भितरकणिका राष्ट्रीय उद्यान और गहिरमाथा समुद्री अभयारण्य शामिल हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, ओडिशा। तो चलिए आठवां प्रश्न देखते हैं। A K two hundred three assault rifles के लिए भारत किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करेगा? ऑप्शन है जापान, अमेरिका, फ्रांस या फिर रूस। A K two hundred three assault rifles के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर होने वाला है। 7.5 lakh A K two hundred three assault rifles की खरीद के लिए इस एम ओ यू पर हस्ताक्षर भारत और रूस के बीच होगा। लगभग एक लाख राइफल्स सीधे रूस से आएंगी और शेष का निर्माण भारत में ज्वाइंट वेंचर द्वारा किया जाएगा। बता दें कि इन राइफल्स का निर्माण भारत रूस संयुक्त उद्यम द्वारा स्थानीय रूप से किया जाएगा। इन राइफल्स का निर्माण उत्तर प्रदेश के कोरवा में Indo Russian rifles private limited यानी I R R P L द्वारा किया जाएगा।
यह सुविधा भारत की तरफ से ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज बोर्ड यानी OFB और रूस की तरफ से रोसोबोरन एक्सपोर्ट्स एंड कालाशनिकोव के बीच स्थापित की जा रही है। बता दें कि इन मॉडर्न राइफल्स के जरिए स्वदेश निर्मित इंसास यानी Indian National Small Arms System rifles को रिप्लेस किए जाने की योजना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी यानी रूस। नौवां सवाल, बीते दिनों सराय नामक चक्रवात ने किस देश को प्रभावित किया था? ऑप्शन है फिजी, फिलीपींस, जापान या फिर ओमान। बीते दिनों फिजी में सराय नामक चक्रवात ने दस्तक दी थी। यह एक तरह का उष्णकटिबंधीय चक्रवात है। इसके कारण फिजी में लगभग 2000 लोगों को आपातकालीन आश्रय में शरण लेनी पड़ी। चक्रवात दरअसल कम वायुमंडलीय दाब के चारों ओर गर्म हवाओं की तेज आंधी को कहा जाता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात ऐसी मौसमी अवस्था है जिसमें हवा की रफ्तार तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा से ज़्यादा होती है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच पैदा होने वाले चक्रवात होते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात कोरियोलिस बल, समुद्री सतह का तापमान 27 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा, वर्टिकल विंड शीयर के कमज़ोर होने जैसे कारणों से पैदा होते हैं। तो आइए अब यहीं पर फिजी को देख लेते हैं। ओशेनिया में स्थित फिजी एक दक्षिणी प्रशांत द्वीपीय राष्ट्र है। यूनाइटेड किंगडम से संप्रभुता हासिल करने के बाद 1970 में फिजी एक स्वतंत्र राष्ट्र बना। इसकी राजधानी सुवा और मुद्रा फिजी डॉलर यानी FJD है। बता दें कि फिजी किसी भी देश के साथ अपनी भू सीमा साझा नहीं करता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी फिजी। दसवां प्रश्न, चौथी अखिल भारतीय पुलिस जूडो क्लस्टर चैंपियनशिप 2019 का उद्घाटन कहाँ किया गया? ऑप्शन है देहरादून, हैदराबाद, गुवाहाटी या फिर नई दिल्ली। श्री नित्यानंद राय ने हाल ही में चौथी अखिल भारतीय पुलिस जूडो क्लस्टर चैंपियनशिप 2019 का उद्घाटन किया है। इसका उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया है। पुलिस बलों के लिए खेलों का विशेष महत्व है क्योंकि उत्साह, अनुशासन और कर्तव्य के प्रति समर्पण खेलों में सन्निहित होता है। पाँच दिनों का यह खेल आयोजन इस महीने की सात तारीख को संपन्न होगा। इस चैंपियनशिप का आयोजन केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल यानी सीआरपीएफ द्वारा किया जा रहा है। इसमें देश भर के 1207 खिलाड़ियों के साथ कुल 34 प्रतिभागी टीमें हिस्सा ले रही हैं। इसमें कुल 15 ट्रॉफी और 214 पदक शामिल हैं और इसमें सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी के लिए भी एक पदक शामिल है। बता दें कि इससे पूर्व सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी द्वारा 2016 में, पश्चिम बंगाल पुलिस द्वारा 2017 में और 2018 में ओडिशा पुलिस द्वारा यह क्लस्टर आयोजित किया गया था।
तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, यानी नई दिल्ली। तो चलिए आज का अभ्यास प्रश्न देखते हैं। हाल ही में गोल्डन ग्लोब अवार्ड घोषित किए गए हैं। बेस्ट मोशन पिक्चर ड्रामा का अवार्ड किसे मिला? ऑप्शन है जोकर, द टू पीपल, 1917 या फिर मैरिज स्टोरी। तो कमेंट सेक्शन में इस अभ्यास प्रश्न का सही जवाब देना ना भूलें। अगले सेशन में कुछ नए सवालों के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।